फ्रेंस आज की वीडियो में हम बात करें ने वाले हैं कुछ ऐसे एप के बारे में जो आपको हेल्प करेंगे सुरुआत के दिनों में अपके चैनल को घुरो कराने के लिए अगर आपको 5-6 या एक साल हो चुगए यूट्यूब पे काम करते हुए तो कुछ ऐसे यहाँ पे एप अवलेवल हैं जो सुरुआत के दिनों में हमें हेल्प करते हैं यूट्यूब चैनल को घुरो कराने के लिए तो कौन सी एप है पूरा डिसकस इस वीडियो हम करने वाले है उससे पहले फ्रेंस अगर आप चैनल पर पहली बार आयो तो चैनल को सस्क्राइब जरूर यह क्योंकि आपको यूट्यूब से रिलेटिड ऐसी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले इस चैनल पर मिलता रहेगा तो फ्रेंस सबसे पहली चीज अगर आपको 5-6 महिने एक साल हो चुका है आप एक न्यूट्यूब करेटर हो तो शुरुआत के दिनों में आपका जो बजट है वो इतना नहीं होगा कि आप एक कैमरा परचेस कर सको या फिले एक माइक परचेस कर सको तो फ्रेंच यहां पे सबसे पहले जो हम एप के बाले में बात करने वाले हैं वो है ओपन कैमरा क्योंकि जब भी आप अपने यूट्यूब वीडियो सूट करते हो अप पने फॉन के प्राइमरी कैमरा से तो वहाँ पे कुछ आप्सन मिसिंग होते हैं जैसे उसमें जो है माइक सपोर्ट नहीं करेगा उसमें ब्राइटनेस का साधा को आप्सन नहीं मिलेगा वहाँ पे आपको जो है फोकस का आप्सन नहीं मिलेगा तो यह सारी कमियां दूर कर होगा तो फ्रेंस पहली चीज़ तो यह अगर दूसरे एप के बारे मैं बात करूँ तो फ्रेंस दूसरा एप यहां पे है पिक्सल लैप फ्रेंस माले जाए आपने जो अपनी वीडियो कैप्चर कर ली है वीडियो बना ली है तो उसके बाद जो फरस्ट इंप्रेशन यूटूब पे पढ़ता है वो पढ़ता है आपके वीडियो का जो थमनेल कितना अट्रैक्टिव है जितना ज्यादा अट्रैक्टिव आपका यूटूब वीडियो का थमनेल होगा उतनी ज्यादा लोग उस पे कलिक करेंगे आपकी वीडियो को वाच करेंगे तो फ्रेंस एक new youtuber के लिए सबसे जो बड़िया thumbnail वाला एप होता है वो होता है pixel lab मैं अपने सारे जितने भी thumbnail बनाता हूँ वो pixel lab से बनाता हूँ तो फ्रेंस ये होगे हमारे दूसरे एप के बारे में अगर हम तीसरे एप के बारे में हम बात करेंगे तो यहाँ पे आता है tag you फ्रेंस tag you ये एप भी आपको google के play store में मिल जाएगा वहाँ से आपको download करना है और इसका क्या फाइदा होगा आपको फ्रेंस आप एक मानने जाए आप एक new youtuber हो तो आपको कभी ऐसे videos मिलते हैं जहाँ पे आप ये जानना चाहते हो इस भाई ने इसके बहुत सारे million में views आ रहें तो इन्होंने कौन से tag अपने videos पे यूज की है तो simple सा आपको क्या करना है उस video के URL को copy करना है और आपने tag you app पे जाना है वहाँ पे आपने उसे copy paste करना है तो जितने भी tag उसे यूज के होंगे अपने उस videos पे वो सब आप देख लेंगे क्योंकि friends शुरुआत के दिनों में अगर हम अपनी videos पे tag लगाते है तो हमारे tag बहुत ही ज्यादा लंबे होते है जैसे कि how to grow your YouTube channel अपने YouTube channel को कैसे करो करते है और शुरुआत के दिनों में जो हमें छोटे-छोटे tag यूज करने पड़ते है तो यह tag का जो आपका confusion होगा वो जो app है वो तूर कर देगा आपको इसमें दिक्कत नहीं आने वाली friends अगर हम यहाँ पे चौते app के बारे में बात करें तो चौते app में आप जो है ट्यूब बड़ी को डाउनलोड कर सकते हो friends इस app का फाइदा यह होगा जब भी आप इस app पे जाके अपने YouTube channel को यहाँ पे जो है साइन इन करोगे तो जो भी आप वीडियो अपलोड करते हो उसके जो है सारा सब कुछ यह app बता देता है जैसे कि आपके tag सही है कि नहीं आपका thumbnail सही है कि नहीं आपको जो title, description यह सही है कि नहीं जितना भी आपके वीडियो की चीज़े होंगे सब कुछ यह app आपको बता देगी कि भाई आपने tag बिलकुल सही लगाए है आपका thumbnail 100% सही है यह 80% 50% कितना सही है मतलब आपको help करती है कि आपके वीडियो में कितनी quality है कितना जान है यह सब जो है आपको ट्यूबडी बता देते हैं और maximum जो यूट्यूबर हैं इस app को use करते हैं तो आप भी इसे use करके इस पे आपको जो है login होना पड़ेगा आपके यूट्यूब चैनल से तो आप देखिए आपको भाई login होना है कि आपको यह app चाहिए कि नहीं चाहिए पर आपको कहीं न कहीं यह app जो है help करते है और friends आप बात करते हैं पाच्छोए app के बारे में तो friends आप मेंसे बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर होंगे जिनको जो है स्क्रीन रिकॉर्ड करना पड़ेगा तो यहां पे जो है आपको पाच्छोए app अगर बताओ तो स्क्रीन रिकॉर्डर आप जो है use कर सकते हैं सारे ऐप आपको गूगल के प्लेस्टोर में मिल जाएंगे स्क्रीन रिकॉर्डर मानने जाए कभी आपको किसी चीज के बारे में बताना है आपको जो अपने फॉन में है बताना है कि हम कैसे ओनलाइन अर्टनिंग कर सकते हैं एसके लिए आपको अपने फॉन की स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना है साय्याद आपके फॉन में वह अवलेबल नहीं हो तो आप गूगल एक प्लेस्टोर से स्क्रीन रिकॉर्डिंग अप डाउनलोड कर सकते हे हैं जिससे कोई भी अपने फॉन में आप काम करते हो तो उसका स्क्रीन रिकॉर्ड करके अपने यूट्यूब पे वीडियो उसके पना सकते हो तो फ्रेंस अब हम बात करने वाले हैं लास्ट एप की और जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन एप है अगर एप एक न्यू यूट्यूबर हो यूट्यूबर आए हो अभी अभी तो फ्रेंस आपको इस एप की जरूर जरूत पढ़ेगी और यह एप है काइन मास्टर फ्रेंस आप थमनेल बना लिया अपने टैग भी यूज कर लिये और बना लिया करते हैं तो आप काइन मास्टर को डाउंलोड कर से उसमें सुरूअत के धिन में कैसे editing करनी है अपनी वीडियो में कैसे effect लगाने है कैसे उसका जो है Wiebeos की quality को आप वहां से सब कुछ काइन मास्टर में सीख सकते हैं और एक बहुती प्रोफेसिनल जो है वीडियो एडिटिंग वहां कर सकते हैं और जितने भी वीडियो आपके देखते हैं लोग देखते हैं यूट्यूब पे वो जब आपकी क्वालिटी बैस्ट होएगी तब जाके आपके चैनल पे व्यूज भी आना सुरोंगे सस्क्राइबर भी आना सुरोंगे और फ्रेंस यहाँ पे एक चीज आपको किलियर कर दूँँ जितनी ज़्यादा एचडी में या जितनी ज़्यादा क्वालिटी आपकी अच्छी होगी वीडियोस की क्वालिटी उतना ज़्यादा यूट्यूब आपके वीडियोस को भी रैंक करवाएगा और ये एक फैक्ट है मालने जाए आपके यूट्यूब वीडियोस पे कोई क्वालिटी ही नहीं है तो इतना ज़्यादा rank नहीं करेगा कोई trending topic को उसे छोड़ के कभी rank नहीं करेगा तो friends आप कोशिस कीजे कि अपने जो videos जब भी आप capture करते हो वो high quality में capture करो ये HD से उपर उसे रखो तो friends ये कुछ ऐसे app है जो सुरुवात के दिनों में एक YouTuber को help करते हैं उसके channel को grow कराने के लिए तो friends उमीद करता हूँ आप भी इनको download करोगे अपने channel को grow कराने के लिए तो अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like कर दीजिए चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को subscribe करके bell icon चरूर प्रसके लिए friends ताकि आपको ऐसी वीडियो को notification जो है सबसे पहले मिल सके